हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने Aadhar card में अगर आप अपने पिता का नाम चेंज करवाना चाहते हैं, अपना नाम चेंज करवाना चाहते हैं या डेट ऑफ बर्थ चेंज करवाना चाहते हैं, मतलब कोई सा भी डाटा अगर आप चेंज करवाना चाहते हैं, आप अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी कुछ भी लिंक करवाना चाहते हैं, अपडेट करवाना चाहते हैं तो कितना चार्ज लगेगा, तो इस video में आपको पूरा डिटेल बताऊंगा। तो फ्रेंड अगर आप कुछ भी अपडेट करवाने जाते हैं आधार सेवा केंद्र पे तो वहां पर वो लोग 200-400 का डिमांड करते हैं, मतलब आ, ये चीज़ करवाना होगा तो 200 रुपये देना होगा, मोबाइल नंबर लिंक करवाना होगा तो 100 रुपये देने पड़ेंगे, मतलब इस तरह से करके वो लोग मतलब बहुत ज़्यादा चार्ज लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे एक्चुअल प्राइस जो है वो कितना कटता है, कितना गवर्नमेंट की फीस है, वो मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड चलिए video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड अगर आप अपने Aadhar card में डेमोग्राफिक डेटा अपडेट करवाना चाहते हैं, मतलब आप अपना नाम, पिता का नाम, पता, या अगर आप अपना डेट ऑफ बर्थ या मोबाइल नंबर लिंक करवाना चाहते हैं, या अगर आप ईमेल आईडी अपडेट करवाना चाहते हैं, मतलब कुछ भी आप अपडेट करवाना चाहते हैं, मतलब डेमोग्राफिक डाटा मतलब यही होता है कि आपका बायोमेट्रिक को छोड़ करके जितना भी डाटा है उसको आप अपडेट करवा सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर अगर मान लीजिए आप अपना नाम चेंज करना चाहते हैं या डेट ऑफ बर्थ चेंज करना चाहते हैं, अपडेट करवाना चाहते हैं, तो उसका कितना चार्ज लगेगा चलिए मैं आपको बताता हूं। तो फ्रेंड UIDAI की तरफ से देख सकते हैं यहाँ पे सर्विसेज भी लिख दिया है कि किस सर्विस के लिए कितना रुपए पेमेंट करने होंगे, देख सकते हैं सर्विसेज और इधर लिखा है रेट ऑफ फी। तो यहाँ पर देख सकते हैं डेमोग्राफी अपडेट, डेमोग्राफी अपडेट में मतलब यहाँ पे पचास रुपये ही लगेंगे। फ्रेंड अगर मान लीजिए आप अपने Aadhar card में नाम भी चेंज करवाना चाहते हैं, पिता का नाम भी चेंज कराना चाहते हैं या डेट ऑफ बर्थ भी चेंज करवाना चाहते हैं तो पचास रुपये ही लगेंगे। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए आप दो चीज़ करवा रहे हैं तो सौ रुपये लगेंगे, ऐसा नहीं है। मतलब अगर आप मान लीजिए अपना नाम, अपने पिताजी का नाम भी चेंज करवा रहे हैं, मतलब दो चीज़ करवा रहे हैं, तब भी आपको पचास रुपये ही पे करने पड़ेंगे। यहाँ पे हिंदी में लिखा है, सीधा सीधा देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं एक अनुरोध एक से अधिक फील्ड के अद्यतन को एक अद्यतन माना जाएगा। मतलब अगर आप अपने नाम में अपडेट करवाना चाहते हैं, पिता के नाम या जन्मतिथि जो भी है, एक ही बार में अगर करवाते हैं तो पचास रुपये ही लगेगा। अगर अलग अलग बार में करते हैं तो वहां पे पचास पचास लगेंगे। तो यहाँ पर केवल पचास रुपये ही लगेगा। अगर फ्रेंड अगर वो आधार सेवा केंद्र वाला आपसे ज़्यादा मांग चार्ज कर रहा है, मतलब तीन सौ चार सौ मांग कर रहा है, तो आप उसको बता दीजिए कि केवल पचास रुपये लगते हैं। आप अपना जो प्राइस होगा, जो चार्ज है वो कम से कम लीजिए। मतलब ऐसा नहीं है कि आप प्राइस तो आ, मतलब पचास रुपये कट रहे हैं और आप चार सौ लीजिए, ऐसा तो गलत बात है। तो फ्रेंड यहाँ पे एक्चुअल प्राइस जो होती है वो पचास रुपये ही कटते हैं। तो फ्रेंड आपने एक्चुअल प्राइस यहाँ पे जान लिया। तो फ्रेंड video में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी होगी तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।